अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी के ऑब्जर्वर ने Billawar में BJP पर इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन का उल्लंघन करने का आरोप लगाया है। पत्रकारों को संबोधित करते हुए सुरजीत बरमोरी ने कहा कि BJP workers द्वारा जहां कांग्रेस प्रत्याशी के पोस्टर फाड़े जा रहे हैं, लोगों को गुमराह करने के लिए झूठे स्लोगन लिखे जाते हैं, जो कि बिल्कुल गलत हैं। उन्होंने कहा।
कहूँगा सुरजीत बमोरी से कि अपनी बात रखें।
बहुत बहुत धन्यवाद। Billawar विधानसभा के तमाम हमारे कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता आज एक महत्वपूर्ण मुद्दे को लेकर के आप मीडिया से रूबरू हो रहे हैं। सबसे पहले आप सभी साथियों का हम धन्यवाद करते हैं जो आप अपना कीमती समय निकाल करके यहाँ पर आए। साथियों, आप सभी को मालूम है कि पूरे जम्मू एंड कश्मीर में विधानसभा चुनाव का बिगुल बज चुका हुआ है। एक चरण का चुनाव बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से jammu kashmir में हुआ है। उसके लिए चुनाव आयोग को और साथ में ही तमाम jammu kashmir की जो हमारी आवाम है उनका हम तहे दिल से आभार व्यक्त करते हैं। दूसरे चरण का जो चुनाव है उसमें हमारी Billawar विधानसभा सीट भी आती है जो एक तारीख को होना निश्चित हुआ है। आप सभी जानते हैं कि किस तरह से चुनाव इतने लंबे अरसे के बाद यहाँ पर हो रहा है और हम सभी का दायित्व बनता है कि इस चुनाव को हम बड़ी शांतिपूर्वक तरीके से और आपसी भाईचारे को बनाए रखते हुए इस चुनाव को संपन्न करें। जैसा कि आप जानते हैं, जो लोकतंत्र के लिए, लोकतंत्र की मजबूती के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है कि चुनाव को हम बिल्कुल संयम से और सौहार्दपूर्ण तरीके से इसको संपन्न करें। हाल ही में एक दो दिनों की बात है, मैं Billawar विधानसभा का ऑब्जर्वर हूँ अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की तरफ से। तो हमारे कार्यकर्ताओं ने, हम सभी ने ये ऑब्जर्व किया, जहां हम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता और भारतीय जनता पार्टी के जो प्रत्याशी है यहाँ पर, जिस तरह के हथकंडे चुनाव में कांग्रेस पार्टी के निष्ठावान कार्यकर्ता को दबाने के लिए बना रहे हैं, जो लोकतंत्र के साथ सरासर अन्याय और नासाफी है। जिस तरीके से दबाव बनाया जा रहा है, फोन करके धमकियां दी जा रही हैं, साथ ही में किस तरह से जो एक बाल पेंटिंग या पोस्टर प्रचार प्रसार में लगाए जाते हैं, सभी को अधिकार है वो अपना प्रचार करें, प्रसार करें, अपना पोस्टर लगाएं, झंडे लगाएं, लेकिन ये किसी को भी हक नहीं है कि दूसरी पार्टी के जो झंडे हैं, पोस्टर हैं, बैनर हैं, उनको उखाड़ा जाए और इस तरीके के स्लोगन जो सरासर हकीकत से बिल्कुल संबंध नहीं रखते हैं। आपको बताना चाहूँगा, जिस तरीके से ये पोस्टर है, आप देखिए, हमारे प्रत्याशी आदरणीय डॉक्टर मनोहर लाल शर्मा जी, जिन्होंने बाल पेंटिंग में अपना प्रचार के लिए लिखा हुआ है और सरेआम भारतीय जनता पार्टी के लोग उस बाल पेंटिंग के ऊपर स्याही छिड़क करके और नीचे भारत BJP लिख रहे हैं। ये किस तरह का लोकतंत्र यहाँ पर अपनाने की कोशिश कर रहे हैं? साथ ही जो इतने बड़े बड़े झूठे बातें कही जा रही हैं, 600 बैक डोर एंट्रियां, आप भी सभी मीडिया के बंधु हमारे jammu kashmir के हैं और Billawar के निकटवर्ती क्षेत्र के हैं, किस विभाग में और कब 600 बैकडोर एंट्रियां हुई, आप सभी लोग भी इस चीज का हमें जवाब दो। और साथ में ही 1000 करोड़ का कोई स्कैम लिखा हुआ है कोऑपरेटिव, उसमें हम कहते हैं अगर इस तरीके का कोई स्कैम है तो सीबीआई की जांच होनी चाहिए, लेकिन चुनाव के समय इस तरीके के स्लोगन लिखना, किसी की छवि को खराब करना, ये सरासर गलत है। मैं अभी यहाँ पर 5-6 दिनों से काम कर रहा हूं। डॉक्टर मनोहर मनोहर लाल शर्मा जी का जो व्यक्तित्व है, मैंने खुद व्यक्तिगत तौर पर उनको नजदीकी से देखा। एक आम परिवार से, गरीब परिवार से उठे हुए एक सोशल एक्टिविस्ट के रूप में वो जनता के साथ मिलजुल करके काम कर रहे हैं। यहाँ के क्षेत्र के लिए उन्होंने कार्य भी किए हैं। सरासर भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं की और भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी की बौखलाहट है कि वो चुनाव हार रहे हैं और इस तरह के हथकंडे यहाँ पर अपनाए जा रहे हैं। सभी हमारे कार्यकर्ता जानते हैं, क्षेत्र की, पहाड़ की, रूरल एरिया की सभी जनता जानती है कि डॉक्टर मनोहर लाल शर्मा एक ईमानदार और एक मिलनसार व्यक्ति हैं, जो लोगों के सुख दुख में आकर के लोगों के लिए हमेशा खड़े रहते हैं। तो इस तरह के अगर हथकंडे अपनाए गए और इलेक्शन कमीशन की मर्यादा को तोड़ करके यहाँ पर कोई प्रचार प्रसार और हथकंडे अपनाए गए तो निश्चित तौर पर हम इलेक्शन कमीशन को भी इस बारे में शिकायत करेंगे कि इस तरीके का लोकतंत्र के खिलाफ जो बातें की जा रही हैं, दबाव बनाया जा रहा है या कोई और चीजें होती है, तो निश्चित तौर पर हम इलेक्शन कमीशन को भी इसकी शिकायत करेंगे। और हमारे पार्टी के कार्यकर्ता निष्ठावान कार्यकर्ता है, ना किसी से डरने वाले हैं, लेकिन गलत अगर कोई कर रहा है तो उसका जवाब जो है हम अपनी जो इलेक्शन कमीशन की गाइडलाइन है उसके तहत व दूसरे जो हमारे कार्यकर्ता मिलकर के रणनीति बनाकर इसका पूरा जवाब देंगे।
साई ओम पावर सिस्टम लाए हैं एक्साइड नियो ई रिक्शा अब नए रूप व स्टाइल में, वो भी पहले से अधिक दमदार। एक्साइड नियो में अब आया है बड़ा डैशबोर्ड, वो भी Android डिस्प्ले के साथ, USB charger with powerful sound system के साथ, जबकि एक्साइड नियो अब आ गया है लेड एसिड के साथ लिथियम बैटरी में, जो देगा आपको एक बार चार्ज करने पर 130 किलोमीटर माइलेज। 1200 वॉट की पावरफुल मोटर हर चढ़ाई को बनाए आसान। पावरफुल शॉकर व बेहतरीन सस्पेंशन, फ्रंट में अधिक पावरफुल शॉकर, नए मजबूत एलॉय व्हील, अधिक रोशनी वाली हेडलाइट व इंडिकेटर, मजबूत रूफ टॉप कैरियर व गर्मी से बचाव के लिए रूफ मैट, जबकि यात्रियों की सुरक्षा के लिए राइट साइड प्रोटेक्शन। वहीं यात्रियों के साथ सामान ढोने के लिए एक्साइड नियो बन जाएगा पहले से बड़ा, चढ़ाई चढ़ने के लिए हैवी गियर व अधिक पकड़ वाली हैंड ब्रेक, यानी एक्साइड नियो ई रिक्शा अब नई लुक के साथ आया है नए फीचर्स में। इस वीडियो को देखकर आने वालों को मिलेगा इक्यावन सौ रुपए का कैश डिस्काउंट। तो देर किस बात की, आज ही आएं और ले जाएं अपना नया एक्साइड नियो ई रिक्शा। हमारा पता है Sai Om power system, last Matador stand, Anand Nagar, Bohri, Jammu. Phone number zero one nine one two double five four three six zero, two double five four three five nine. Jammu Kashmir की खबरों के लिए जुड़े रहिए Jk update के साथ।